सरकार द्वारा भले ही देश्व प्रदेश में सडकों के जाल बिछाये जा रहे हैं लेकिन अभी भी कुछ एक ऐसे गाउं हैं जो कि अभी भी सडक सुविधा से वन्चित हैं जी हां हम बात कर रहे हैं उपमंडल कर सोक के एक ऐसे ही गाउं की जहां पर आज तक सडक नहीं पहुँच पाई है वाक्या विकास खंड कर सोक के तहट पढ़ने वाली ग्राम पंचायत भंतल के भधार गाउं का है जहां अभी तक सडक नहीं पहुच पाई है रविवार को भ सड़क निकालने का अश्वाशन दिया जा रहा है। यहां तक कि ग्राम पंचायत प्रधान जन्मन आदी में भी उनके द्वारा कई बार इस मुद्दे का उठाया गया है। लेकिन अभी तक कोई भी कारिवाई अमल में नहीं लाई गई है। कि यदि अभी भी इनके गाउं तक सड़क नहीं पहुचाई गई तो यहां आने वाले समय में विधान सभा चुनाव में एक भी वोट नहीं डालेंगे। कि इसले दो सालों से ग्राम पंजायत भंतल के बधार गाउं के लिए सड़क सुध्या के बारे में बात कर रहे थे। कि यहां पर आये मानिय विधायक मोदे से अग्रै कि उस कारह को जल्दी से जल्दी शुरू करें यह लगवागत तीन किलोमेटर दूर गाहा है सड़क सुध्या तीन किलोमेटर अचुटता है और तीन किलोमेटर लोग को पैदल चलना पड़ता है जब बीमार होते हैं इस तरह के बीकिट परिस्तित आती है तो बहुत बड़ी समस्य होते है खास तो पर बारिश आती है ना तो वहां पे कोई पकार रास्ता है ना यह च हिमाचल प्रस न्यूज के लिए कर सोग से राज सोनी की रिपोर्ट